हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग IP electrical जो हम लोग जानते हैं, जिसको हम लोग IP मैग्नेट वाल्व भी बोलते हैं, IP electrical valve बोलते हैं, तो उसमें कैसे पावर सप्लाई हमारा बैटरी से जा रहा है तो उसका Circuit Diagram आज हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके पिछले वाला जो वीडियो था, वो पिछले वाला वीडियो में हम लोग ये इसका काम क्या है, इसका लोकेशन क्या है, एन ये कैसे हमारा बीपी प्रेशर को ड्रॉप करता है, उसके बारे में डिस्कस किया था। तो उसमें हम लोग डिटेल से इसका Circuit Diagram नहीं डिस्कस किया था, तो आज इस वीडियो में हम लोग उसका Circuit Diagram डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। तो ये है हमारा IP electrical valve जो हमारा लोको का क्या करता है, बीपी प्रेशर ड्रॉप करता है। तो ये कैसे एनर्जाइज होता है, क्योंकि ये IP electrical valve energize होने से क्या होगा, बीपी प्रेशर ड्रॉप नहीं होगा। बट ये IP electrical अगर हमारा de-energize होगा तो बीपी प्रेशर ड्रॉप होगा। तो देखिए यहाँ पे बैटरी का पॉजिटिव सिरा, ये है बैटरी का नेगेटिव सिरा। तो बैटरी का पॉजिटिव सिरा से एक फ्यूज लगाया गया है। देखिए यहाँ पे C C P T sixteen ampere and C C L S ten ampere. तो यहाँ पे दो तरह का फ्यूज हमारा यूज़ करता है रेलवे में। किसी किसी रेलवे में सी सी पी टी यूज़ करता है और किसी किसी जगह में क्या करता है रेलवे सी सी एल एस से इसको सप्लाई देते हैं। तो अगर सी सी पी टी यूज़ किया तो सिक्सटीन एम्पियर का एक फ्यूज लगाएगा और किसी जगह में सी सी एल एस यूज़ करेगा तो टेन एम्पियर का एक फ्यूज लगाएगा। तो ये सी सी पी टी होगा और सी सी एल एस दोनों में से कोई एक होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ये बैटरी सप्लाई 110 वोल्ट जो बैटरी सप्लाई आया तो ये यहाँ से जा रहा है। यहाँ से जाके देखिए इसके सामने तीन अलग-अलग पाथ पड़ता है ये IP electrical के जाने के लिए। पहला तो एक वे पड़ेगा जिसमें क्या होगा, देखिए क्यू भी आर एफ है। तो क्यू भी आर एफ क्या है, हमारा लोको का जब हम लोग रियोस्टेटिक ब्रेकिंग लेते हैं तो रियोस्टेटिक ब्रेकिंग में क्या होता है, जो हमारा वो ट्रैक्शन मोटर जनरेटर का रूप में काम करता है, तो उसमें आर एफ रेजिस्टेंस में क्या होता है, करंट हमारा इंड्यूस होता है, तो आर एफ रेजिस्टेंस हमारा गर्म हो जाएगा। तो उसको ठंडा करने के लिए हमारा एक ब्लोअर उसके साथ लगा रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं एम वी आर एफ। तो एम वी आर एफ ये काम कर रहा है कि नहीं, ये जो M V R F blower है एक सही से काम कर रहा है नहीं, इसको चार्ज करने के लिए क्यू वी आर एफ उसका रिले साथ में लगा रहता है। तो एक क्यू वी आर एफ का एक इंटरलॉक यहाँ पे दिया गया है। तो जब हमारा ब्रेकिंग के टाइम ये एम वी आर एफ चलेगा तब क्या होगा, क्यू वी आर एफ हमारा एनर्जाइज होगा, और क्यू वी आर एफ जब एनर्जाइज होगा तब ये इंटरलॉक नॉर्मली ओपन था वो क्लोज होगा, तो क्लोज होगा तभी ये सप्लाई आगे देगा। अभी ये एनर्जाइज नहीं है तो ये सप्लाई यहाँ से नहीं देगा जाने के लिए।
नेक्स्ट देखिए ये रास्ते से कैसे जाएगा, यहाँ पे जी आर जीरो टू फाइव और जीरो टू टेन, यहाँ पे भी सेम हमारा किसी किसी जगह में रेलवे में जीरो टू फाइव तक इसका इंटरलॉक लगाया गया है, किसी किसी जगह में जीरो से दस तक हमारा इंटरलॉक लगाया गया है। तो अलग अलग ये फाइव तक रहेगा तो सिक्स नॉच के बाद यहाँ से रास्ता बंद हो जाएगा, और अगर टेन तक रहेगा तो इलेवन नॉच के बाद ये रास्ता बंद हो जाएगा। तो ये जी आर का जीरो टू फाइव और जीरो टू टेन दोनों में से कोई एक रहेगा, ठीक है। ये इन सेल्फ इंटरलॉक है। और इस तरफ है क्या सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक, मतलब क्या हमारा जो सी टी एफ रहता है C T F one two three, तो ये सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक में क्या होगा, ये क्लोज रहेगा। जब सी टी एफ, हमारा सी टी एफ जो रहता है वो सी टी एफ का दोनों क्या होता है पोजीशन होता है, एक ट्रैक्शन में रहेगा नहीं तो ब्रेकिंग में रहेगा। तो ट्रैक्शन में जब रहेगा तो ये इंटरलॉक क्लोज में रहेगा तो आगे सप्लाई भेजेगा। जब ये ब्रेकिंग में चला जाएगा तब ये इंटरलॉक इस तरफ चला जाएगा तो सप्लाई काट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए यहाँ से यहाँ तक आ गया था, यहाँ से यहाँ तक आ गया था और यहाँ से यहाँ तक, ये बीच में दो थर्मल रिले है, thermal relay one and thermal relay two. जब Circuit में हमारा टेम्परेचर इंक्रीज करता है तब ये थर्मल रिले क्या होता है, एक्चुएट करता है। तो एक्चुएट करने से क्या होगा, इसका जो नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक है, नॉर्मली तो क्लोज में ही रहेगा इसका, जब एक्चुएट होगा तो अब ये नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक क्या होगा, खुल जाएगा। तो खुल के नॉर्मली ओपन हो जाएगा तो सप्लाई काट हो जाएगा। और देखिए नीचे में आ रहा है सप्लाई, तो Q B C D, Q B C D क्या है, हमारा लोको का क्या होता है, वी सी डी लगा रहता है, वी सी डी यूनिट। तो ये वी सी डी का रिले हो गया क्यू वी सी डी। जब हमारा लोको में वी सी डी एक्चुएट होता है तब क्यू बी सी डी भी एनर्जाइज होता है। तो क्यू बी सी डी हमारा एनर्जाइज होने से उसका नॉर्मली तो जब एनर्जाइज नहीं है, अभी क्या है वो एनर्जाइज नहीं है, डी एनर्जाइज है, तभी ये नॉर्मली क्लोज है। तभी क्या है ना, ये क्यू बी सी डी हमारा डी एनर्जाइज होने से इसका नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक है। बट जब वी सी डी हमारा एक्चुएट होगा, क्यू बी सी डी energize होगा, तब क्या होगा, ये नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक क्या होगा, इस तरफ आ जाएगा तो नॉर्मली ओपन हो जाएगा, तो सप्लाई काट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्यू ई एम एस, ये किसका है ना, B P E M S. B P M S क्या है, इमरजेंसी स्टॉप पुश बटन। इसको दबाने से क्या होगा, इसके साथ जो रिले है क्यू ई एम एस, तो क्यू ई एम एस क्या होगा ना, हमारा एनर्जाइज हो जाएगा। तो क्यू ई एम एस क्या है, अभी ये नॉर्मली डी एनर्जाइज है, तो डी एनर्जाइज होने से इसका इंटरलॉक क्लोज में रखा है। जब ये एनर्जाइज होगा, हम लोग बी पी एम एस को दबा दिया तो क्या होगा, ये एनर्जाइज हो जाएगा। एनर्जाइज होने से इसका इंटरलॉक इधर आ जाएगा तो सप्लाई बंद हो जाएगा।
नेक्स्ट देखिए इस तरफ है क्या सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक, ऊपर में था सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक, तो इसमें भी वही यूज़ किया है ट्रैक्शन इंटरलॉक। तो ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, ये सी टी एफ टू का इंटरलॉक इस तरफ चलाएगा तो सप्लाई यहाँ से नहीं जाएगा। अभी क्या है, ट्रैक्शन में है तो सप्लाई इस तरफ जा रहा है आईपी electrical में। और इस तरफ है क्यू थर्टी, क्यू थर्टी क्या है हमारा नो और लो वोल्टेज रिले। जब हमारा डीजे क्लोज करता है तो साथ में एक क्यू थर्टी हमारा एनर्जाइज हो जाता है। तो क्यू थर्टी हमारा एनर्जाइज होने से उसका क्या होगा, अभी क्या है इसका पोजीशन है de-energize. जब ये क्यू थर्टी डीजे क्लोज होने के बाद एनर्जाइज होगा तब इसका इंटरलॉक ये जो खुला था नॉर्मली ओपन था वो नॉर्मली क्लोज हो जाएगा, ठीक है, इस तरह आके तो सप्लाई यहाँ से जाएगा। तो देखिए नॉर्मली क्या होगा, आर नेगेटिव तो यहाँ से आईपी electrical को मिल रहा है तो आईपी electrical energize रहेगा। तो बैटरी वोल्टेज 110 वोल्ट हमारा पॉजिटिव यहाँ से आ रहा है, सीसीबीटी और सीसीएलएस कोई भी एक फ्यूज है उसके अंदर से जा रहा है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे नॉर्मल जब क्या होगा, ब्रेकिंग हम लोग नहीं लिए, ठीक है, स्टार्टिंग में तो क्यू बी आर एफ नहीं एनर्जाइज हुआ तो इसका रास्ता बंद हो गया। नेक्स्ट ये रास्ता में हो जाएगा, जी आर अभी जीरो में ही है तो रास्ता यहाँ से जाएगा। थर्मल रिले कोई भी हमारा एक्चुएट नहीं हुआ तो इस पर क्या होगा, नॉर्मली क्लोज भी रहेगा तो आगे जाएगा। वी सी डी भी हमारा सही है, एक्चुएट नहीं किया है, बी पी एम एस भी नहीं दबाया और डीजे क्लोज हो गया तो क्यू थर्टी का इंटरलॉक यहाँ पे लग गया। एंड सी टी एफ हमारा तो ब्रेकिंग में नहीं है तो सी टी एफ ट्रैक्शन में ही रहेगा, तो इस तरफ भी सप्लाई जाएगा एंड इस तरफ में आएगा और आईपी electrical को एनर्जाइज करेगा। साथ ही में देखिए इस तरफ भी जाएगा तो क्या होगा, सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक है तो ट्रैक्शन इंटरलॉक में ये सप्लाई क्या होगा, आगे जाने देगा क्योंकि ये क्लोज में रहेगा और सप्लाई यहाँ से आके यहाँ आएगा। तो नॉर्मल में क्या होगा, इस तरफ जाएगा, इस तरफ में आएगा, इस तरफ में आएगा एंड इस तरफ भी क्या होगा, सप्लाई आईपी electrical को जाएगा। तो आईपी electrical क्या होगा, हमारा एनर्जाइज जाएगा। तो नॉर्मली हमारा जो लोको में एच बी ए रहता है बैटरी का स्विच, उसको ऑन करने से ही क्या होगा, आईपी electrical energize हो जाएगा। तो आईपी electrical देखिए एनर्जाइज तो हो गया, अब क्या होगा, ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, ये ट्रैक्शन में हुआ। अब ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, देखिए यहाँ से सप्लाई सीसीबीटी से आ रहा था, ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, एम बी आर एफ चालू हुआ तो Q B R F energize हो गया। तो Q B R F energize होने से उसका इंटरलॉक क्लोज हुआ तो इस तरफ से पावर जा रहा है। थर्मल रिले अभी नॉर्मल है तो आगे जाके यहाँ से जाएगा। क्यू थर्टी तो हमारा डीजे क्लोज करने के साथ ही ये एनर्जाइज हो गया, तो यहाँ से जा रहा है। बट ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, देखिए सी टी एफ टू का जो ट्रैक्शन इंटरलॉक था वो ब्रेकिंग में खुल जाएगा, तो सिर्फ यहाँ से ही सप्लाई आईपी electrical को जाएगा। इस तरफ सप्लाई जो आ रहा था वो बंद हो जाएगा। और इस तरफ अगर जी आर जीरो टू फाइव में है तो इस तरह में भी आएगा, और इस तरफ जो सी टी एफ टू का ट्रैक्शन इंटरलॉक था वो भी बंद हो जाएगा। तो ब्रेकिंग के टाइम क्या होगा, हमारा इस तरफ से आएगा, इस तरफ से आएगा, बट इस तरफ बंद हो जाएगा एंड इस तरफ ये जो सप्लाई है ये बंद हो जाएगा। और देखिए हमारा ब्रेकिंग के टाइम अगर जी आर सिक्स नॉच और इलेवन नॉच है तो कैसे सप्लाई जाएगा, ऐसे ऐसे जाएगा। बट जी आर ये जो आ रहा था इसमें क्या होगा, और सप्लाई काट हो जाएगा। G R zero to five में ये आगे देगा supply, G R zero to ten में आगे देगा, बट इलेवन नॉच और सिक्स नॉच कोई भी एक रहेगा तो सिक्स नॉच में ये सप्लाई आगे नहीं जाएगा, इलेवन नॉच में ये सप्लाई आगे नहीं जाएगा। तो सिर्फ ये पाथ से ये आईपी electrical को एनर्जाइज रखेगा। बट ये तो एनर्जाइज कैसे रहेगा इसके बारे में हम लोग जाने हैं। तो अब देखेंगे कैसे ये de-energize होगा। एनर्जाइज तो हो गया, de-energize होने से ही ये बीपी प्रेशर को ड्रॉप करता है, तो कैसे de-energize होगा। पहले देखिए ये एच बी है जो स्विच हम लोग ऑन करके रखे थे वो ऑफ कर दिए। ऑफ कर देने से पूरा Circuit में पावर ऑफ हो जाएगा, तो आईपी electrical de-energize हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए ये सी सी बी डी फ्यूज और सी सी एल एच फ्यूज, जो भी फ्यूज लगाया गया है वो फ्यूज अगर मेल्ट हो जाएगा तो सप्लाई नहीं जाएगा, पावर कट हो जाएगा, आईपी electrical de-energize हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए अगर हमारा इस तरफ से जो पावर आ रहा था इसमें जो थर्मल रिले लगाया गया है वो थर्मल रिले एक्चुएट हुआ तो इसका खुलेगा। बट देखिए इसका तो बाईपास किया है ये ट्रैक्शन इंटरलॉक से सी टी एफ टू, तो क्या होगा ब्रेकिंग के टाइम और उस टाइम हमारा थर्मल रिले एक्चुएट हो गया, तो क्या होगा,
आईपी electrical de-energize हो जाएगा।
क्योंकि देखिए ब्रेकिंग टाइम ये रास्ता बंद, एम बी आर एम नहीं चला तो ये रास्ता भी बंद, तो सिर्फ ये रास्ता इसका बचा है। तो इसमें भी अगर हमारा थर्मल रिले एक्चुएट हो गया तो ये खुल गया, तो तीनों रास्ता बंद, तो आईपी electrical हमारा de-energize हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए हमारा सिक्स नॉच और इलेवन नॉच के बाद जब हम लोग ब्रेकिंग में रखते हैं और सिक्स नॉच हम लोग इलेवन नॉच ले लिया, तब क्या होगा, ब्रेकिंग के टाइम ये रास्ता बंद, सिक्स नॉच इलेवन नॉच में ये रास्ता बंद, और अगर हमारा क्यू वी आर एफ नहीं काम करा तो ये रास्ता भी बंद, तो क्या होगा आईपी electrical de-energize हो जाएगा। ठीक है, और अगर देखिए हमारा ये जो VCD है, ये VCD अगर एक्चुएट हो जाएगा तो इसका इंटरलॉक खुल जाएगा, तो कहीं भी इसका बाईपास का रास्ता नहीं है। तो ये तो VCD actuate होगा तो IP electrical energize था वो de-energize होगा ही होगा। उसका नीचे देखिए QEMS, जब BPMS को दबाएंगे तो QEMS क्या होगा, इंटरलॉक खुल जाएगा तो IP electrical de-energize हो जाएगा। और नीचे में देखिए ये Q30 हमारा एनर्जाइज था, जब क्या DJ क्लोज हुआ तो जब नो टेंशन हो जाता है, वैसी में नो टेंशन हो जाता है, तब क्या होगा, Q30 हमारा de-energize हो जाएगा। बट Q30 को बाईपास किया है CTF2 का ट्रैक्शन इंटरलॉक से, तो जब एक ब्रेकिंग के टाइम नो टेंशन होगा तब IP electrical हमारा de-energize होगा। अगर ट्रैक्शन में नो टेंशन हुआ तब एनर्जाइज रहेगा, क्योंकि सप्लाई यहाँ से आके यहाँ से यहाँ से दोनों तरफ जा रहा था। बट ट्रैक्शन में हमारा नो टेंशन हुआ तो ये खुल जाएगा, बट ये तो हमारा पाथ मिल रहा है ना, तो इस तरफ से जाएगा। बट अगर ब्रेकिंग में हुआ तो क्या होगा, इस तरफ तो खुल गया और ये भी खुल गया तो सप्लाई नहीं जाएगा, तो IP electrical de-energize हुआ। तो पहले क्या हुआ, HBA को ऑफ करेंगे तो हमारा फ्यूज मेल्ट हो जाएगा, तो अगर ब्रेकिंग के टाइम हमारा थर्मल रिले एक्चुएट हो जाएगा तो, और अगर ब्रेकिंग के टाइम हमारा नॉच सिक्स और इलेवन नॉच में है उस टाइम हमारा MVRM काम नहीं करेगा तो, नेक्स्ट हमारा VCD actuate हो जाएगा तो BPMS दबा देंगे तो QEMS हमारा एनर्जाइज हो जाएगा तो, और नेक्स्ट ब्रेकिंग के टाइम नो टेंशन हो जाएगा तो हमारा IP electrical जो है वो de-energize हो जाएगा। तो इतना सारा रीजन से क्या होगा, हमारा IP electrical de-energize होगा एंड लोको का BP प्रेशर ऑटोमेटिकली बाहर निकाल देगा। तो लोको में साथ में हमारा ट्रेन में क्या होगा, ब्रेक लगेगा। तो ये है हमारा IP electrical का एनर्जाइज एंड de-energize वाला Circuit Diagram. तो ये Circuit Diagram देख के आप लोग को पता चल गया होगा IP electrical कैसे एनर्जाइज हो रहा है एंड कैसे de-energize हो रहा है। तो इस वीडियो में हम लोग डिटेल से CCPT से कैसे हमारा IP electrical और अगर कोई अदर रेलवे रहेगा तो CCLS से कैसे IP electrical को सप्लाई जा रहा है एंड साथ ही में कैसे ये de-energize हो रहा है, इसके बारे में डिस्कस किया। इसको पिछले वाला जो वीडियो था उसमें इसका BP प्रेशर कैसे ड्रॉप कर रहा है, ये एनर्जाइज de-energize होने से, एनर्जाइज होगा तो नहीं करेगा, अगर de-energize हुआ तो कैसे de-energize होने से BP प्रेशर ड्रॉप कर रहा है उसके बारे में डिस्कस किए थे। तो वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में लिंक दिया है, उसमें जाकर देख लेना। तो ये वीडियो यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।